नमस्कार दोस्तों हमारे चानल टूफेक्टी चीम आपका स्वाइडत है आज का हमारे वीशा है होमिपैथिक मेडशिन लूफ़ा एमेरा के सिंग्टम सबसे पहले में आप से अनुद करेंगे कि आप हमारे चानल को लाइट करें सियर करें सब्सक्राइब करें बेल बटन जमाना नहीं भूलें जैसे कि हमारे आगला वीडियो अपने वाज़ उपसे मिलता रहें हमिपैथिक मेडशिन लूफ़ा एमेरा टीट पोला चित्ता नेनुवा के सिंटम तिल्ली का रोग होने के साथ ही बुखार होना तो यक्रित में खूल की संचार की गती में गरवरी उत्पन होना इस विकार क्लेक्शन से पेरी दिरोगी के रोग को ठीक करने के लिए लूफ सरीरी में सक्तिक को परदान करने के लिए किया जाता है लूफ़ा एमेरा उस्दीक परियोग सरीरी में खथिक परदान के लिए किया या आए दिविन लक्षनों में लूफह एमेरा उस्दीक उपीयोग जैसे मन से समंझत लक्षन, रोगी को डड़ लगता है तатhr arguably विक तो मल और तिल्णी से समंधित रोग हो जाता है। इस पिरित रोगी के रोग को ठीक करने के लिए लुफ्फा एमेरा उस्तिकर पर्योग करना लादयक होता है। मूँ से समंधित लक्षन मूँ सुखा रहता है। तथा अतयतिक प्यास लगती है। और मुह का स्वाद करवा हो जाता है इस पिरीद रोगी के रोग को ठीक करने के लिए लुफ़ा एमेरा और जिगर परयोग करना चाहिए मल और उल्टी से समझेत लक्षन पतला मल आता है हर पंदर मिनट के बाद चारों के मान जैसा उल्टी में पदार्थ आता है पित जैसा या कभी कभी कफ जैसा हर आदे घंटे पर उल्टी होती है कभी कभी एक साथी अतिसार और उल्टी के वस्थावत्पन हो जाती है इस पिरीद रोगी के रोग को ठीक करने के लिए लुफ़ा एमेरा और जिगर परयोग करना पायदे मंद होता है रोगी के सारे सरीर में जरन के अनभूती होती है तदा कभी कभी ठंड लगने लगता है नारी कमजोर हो जाती है उक्री होई जाती है तदा पसीने से ठंड लगता है इस भकार की लक्षूओं सी प्रित रोगी के रोग को ठीक करने के लिए लुफ़ा एमेरा और जिगर परयोग करना उचित होता है मात्रा लुफ़ा एमेरा और जिगर मुलार्क 3 bleeding 6 connection को ठीक करने के लिए करना चाहे हम अपने अगले वीडियो में किश्मात्रपूर विश्यपपर बतुर्यन काईयों को साथ आपकसाने प्रतूत होंगे धन्यवाद